Hello दोस्तों, welcome to my YouTube channel. जैसा आप जानते हैं मेरा नाम है जितेंद्र यादव। इससे मैंने मैंने आपको percentage का बहुत कुछ पढ़ा दिया है। आज हम percentage के वो क्वेश्चंस लेके आए हैं जिन्हें करने में आपको कभी ना कभी प्रॉब्लम जरूर हुई होगी। यानी कि आज हम पढ़ेंगे वेन डायग्राम। तो सीखेंगे वेन डायग्राम से हम क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करते हैं और इनका एक और दूसरा मेथड। अगर आपने इससे पहले कि हमारी वीडियोज़ को नहीं देखा तो प्लीज़ चैनल पर विजिट कीजिए और उनको ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आपने percentage को अगर बेसिस से पढ़ना है तो आपको मेरी पहले की percentage की दो चार जो वीडियो मैंने आपको दे दी हैं वो देखनी पड़ेंगी। तो चलिए देखते हैं आज का क्वेश्चन। तो देखिए जैसे इसमें दिया हुआ है कि एक परीक्षा में 35% विद्यार्थी अंग्रेजी में असफल होते हैं। तो आपको पता है जो इंग्लिश में फेल हैं वो है कितने, 35%। तो हमने इंग्लिश लिख लिया। आगे हमें बोला है कि maths में 25% विद्यार्थी फेल होते हैं। तो आपने कहा maths में कितने हो रहे हैं, तो आपने कहा 25%। और हमें बोला है कि दोनों विषय में जो फेल विद्यार्थी हैं वो है 15%, यानी कि बोथ में जो हैं वो है आपके 15%। तो हमसे पूछा है कि कितने प्रतिशत विद्यार्थी दोनों विषय में पास हैं, यानी कि सफल हुए हैं। तो आपको बताना है कि दोनों विषय में पास। तो देखिए एक तो करने का तरीका जो मैं आपको बता रहा हूँ विदाउट वेन डायग्राम हम कर सकते हैं। देखिए अगर मैं देखूं अपने हिसाब से इंग्लिश में और maths में टोटल बच्चे कितने फेल हो रहे हैं, आप टोटल जोड़ेंगे इनको तो देखिए 35 और 20 25 अगर आप जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा 60। कितना हो गया, 60% बच्चे वो हैं जो फेल हुए हैं, यानी कि या तो इंग्लिश में फेल हैं या फिर वो maths में फेल हैं। तो ये 15% कौन से बच्चे हैं, तो आप ये कहेंगे ये 15% वो बच्चे हैं जो दो बार काउंट हुए होंगे। क्योंकि देखिए जैसे कि ये बच्चा है, क्या ये एक बच्चा है, तो ये बेचारा क्या हुआ है, इंग्लिश और maths दोनों में फेल है, ये दोनों सब्जेक्ट में फेल है। तो जब इंग्लिश का टीचर आएगा वो इसे काउंट करेगा और लिख लेगा यहाँ पर कि ये 35% में काउंट हो गया होगा। अब आया maths का टीचर, ये भी इससे हाथ खड़ा करवाता है कि भाई कौन कौन फेल है, तो ये maths वाला भी इसे क्या कर लेता है, काउंट कर लेता है और ये यहाँ पर भी इसे लिख लेता है। तो यानी कि इन 60% में ये जो बच्चा है दोनों विषय में जो फेल है वो दो बार काउंट हुआ है। तो हम क्या करते हैं, इसे घटा लेते हैं। क्या कर लेते हैं, इसे घटा लेते हैं। अगर आप इसे घटा लोगे तो आप कहोगे हमारे पास बचे 45% बच्चे। अब ये जो 45% बच्चे हैं वो कौन से बच्चे हैं, या तो जो इंग्लिश में फेल हैं या फिर maths में फेल हैं या दोनों में फेल होंगे। तो आप ये बताओ जो सफल विद्यार्थी होंगे यानी कि जो पास होंगे, जो पास विद्यार्थी होंगे तो वो कितने होते हैं, आप कहोगे 100% होते हैं टोटल स्टूडेंट्स। अगर आप उसमें से 45% को घटा लेंगे तो आपके पास बचा 55%। तो ये 55% वो स्टूडेंट्स हैं, ये 55% वो स्टूडेंट्स हैं जो दोनों विषय में पास हैं। क्यों है दोनों विषय में पास? क्योंकि जो 45% विद्यार्थी हैं या तो वो इंग्लिश में फेल हैं या फिर maths में फेल है। और आपको ये बात समझ में आ गई होगी मैंने ये 15% क्यों घटाया, तो मैंने आपको यहाँ बताया कि जो दो बार पास होते हैं वो क्या हो जाते हैं, दो बार काउंट हो जाते हैं। अगर हम इनको जोड़ रहे हैं तो ये 60% आ रहा है, तो ये जो बच्चे हैं 15% वो इसमें भी काउंट हुए गए होंगे, इसमें भी काउंट हो गए होंगे। तो हम क्या कर लेते हैं, एक बार उनको घटा लेते हैं। अब देखिए हम वेन डायग्राम से कैसे करेंगे। जैसे हमने ये वेन डायग्राम बनाया तो इसमें maths की बात कर लेने हैं, इंग्लिश लिख लो, और यहाँ लिख लिया हमने maths, ये maths के लिए है, ऐसे ही बनाए हमेशा। तो देखिए ये जो है पंद्रह percent वो यहाँ लिखा जाएगा, ये जो कॉमन है, क्योंकि ये जो पंद्रह percent छात्र हैं वो दोनों में फेल हैं, maths में भी फेल हैं और इंग्लिश में भी फेल हैं। तो आप ये बताओ इंग्लिश में टोटल ओवरऑल बच्चे फेल कितने आपको हो गए, पैंतीस percent फेल हैं। तो आप ये बताओ हमने पंद्रह percent लिख दिया तो बच्चा कितना आपका बीस percent. तो देखिए आप देख सकते हैं इंग्लिश में टोटल जोड़कर कितना आ रहा है, आप कहेंगे वही आ रहा है फिर से पैंतीस percent. अब हम maths की बात करते हैं, maths में कितने फेल हैं, आप कहेंगे पच्चीस percent. अगर मैंने पंद्रह लिख दिया तो आपके दस percent बचे, तो आप देख सकते हैं maths में भी टोटल कितना आ रहा है पच्चीस percent. तो ये सारे बच्चे हैं कौन, फेल, आप कहेंगे फेल हैं। तो आप इनको जोड़ेंगे तो ये कितना आएगा, आप कहेंगे पैंतालीस। देखिए बीस, तीस, चालीस और पाँच, ये है पैंतालीस percent बच्चे ये हैं जो फेल हैं। तो आप वही कहेंगे पास स्टूडेंट्स कितने होंगे, हंड्रेड percent टोटल होते हैं, उसमें से पैंतालीस percent आपके फेल हैं, तो आपके पचपन percent स्टूडेंट्स क्या होंगे पास। तो देखिए आप वेन डायग्राम से भी कर सकते हैं और आप इस कंसेप्ट से भी कर सकते हैं, इसमें भी कोई हार्ड नहीं है। अगर आप देखें तो हम इसे माइंड में भी सॉल्व कर सकते हैं ना, वेन डायग्राम में तो आपको कर ही सकते हैं सॉल्व, इसे भी आप माइंड से सॉल्व कर सकते हैं। जैसे आपको पता है कि इन दोनों को ऐड करना और ये पंद्रह घटाना है। अब घटाना क्यों है मैंने आपको बता दिया, क्योंकि ये दो बार काउंट हो जाते हैं, maths वाला भी टीचर कर लेता है और इंग्लिश वाला भी टीचर इन्हें काउंट कर लेता है। तो चलिए एक और क्वेश्चन है आपके लिए, मैं इसे एक्सप्लेन करता हूँ। जैसे इसमें दिया हुआ है कि एक परीक्षा में अड़तालीस percent विद्यार्थी अंग्रेजी में असफल होते हैं। तो आपको पता है कि जो अड़तालीस percent छात्र हैं वो इंग्लिश में क्या है, असफल हैं, यानी कि फेल हैं। तो आपने अड़तालीस percent लिख लिया। आगे हमें दिया हुआ है कि अड़तीस percent विद्यार्थी गणित में असफल होते हैं, तो हमने गणित का भी लिख लिया, यानी कि maths में अड़तीस percent बच्चे फेल हो रहे, तो आपने लिख लिया। और हमें यहाँ पर दिया हुआ है यदि दोनों विषय में अट्ठारह percent असफल होते हैं, यानी कि बोथ में हमें दे रखा है कि अट्ठारह percent हो रहे हैं। तो जैसे मैंने आपको अभी पिछले में बताया था कि आप इन दोनों को ऐड करो, ये जो अट्ठारह percent है आप जानते हैं ये अट्ठारह percent जो होते हैं वो दो बार काउंट हो गए होते हैं, क्योंकि जब maths वाले टीचर आएंगे तब भी वो इन्हें काउंट करके ले जाएंगे और इंग्लिश वाले आएंगे तब भी वो इन्हें काउंट कर कर ले जाएंगे। तो आप इनको ऐड करो, आप जानते हैं, देखो आप चाहो तो ऐसे ऐड करके घटा लो या फिर आप पहले ही से घटा लो। जैसे अड़तीस में से मैं, क्योंकि आप इनको ऐड करके भी तो घटाओगे ही, तो आप अड़तीस में से अट्ठारह को घटा लो तो यहाँ कितना बचेगा, आप कहेंगे अड़तीस में से अट्ठारह गया आपका बीस बचा, कितना बचा बीस, तो आप डायरेक्ट बीस जोड़ लो, यानी कि इस पूरे को सॉल्व करके आपका आएगा अड़सठ percent. तो ये जो अड़सठ percent छात्र हैं वो कौन से छात्र हैं जो फेल हैं, क्या हैं फेल, तो हमें बताना है पास स्टूडेंट्स। तो आप ये बताओ जो पास स्टूडेंट्स होंगे वो होता है हंड्रेड percent में से आपका अड़सठ percent का क्या हो गया, घट गया, तो ये हंड्रेड percent होगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर बता दोगे जो छात्र होंगे बत्तीस percent होंगे, कितने होंगे, बत्तीस percent छात्र होंगे जो आपके पास हुए होंगे। तो आप ऐसे कर लो, अब वेन डायग्राम से करते हैं ऐसे देखिए, जैसे वही है, एक इंग्लिश के लिए बना लीजिए और एक maths के लिए बना लीजिए। तो ये इंग्लिश के लिए हो गया और ये maths के लिए हो गया। आप जानते हैं कि दोनों विषय में कितने फेल हैं, तो आपने कहा अट्ठारह, हमने यहाँ लिख लिया अट्ठारह परसेंट। अब इंग्लिश में कितने हैं, आपने कहा अड़तालीस। अगर मैं अट्ठारह घटाऊंगा, क्योंकि अट्ठारह तो ऑलरेडी मैंने लिख दिया है, टोटल तो इंग्लिश में अड़तालीस है ना, तो आपने अट्ठारह घटा लिया तो आप कहेंगे हाँ तीस परसेंट बचा। सेम यहाँ पर, यहाँ पर अड़तीस थे, आपने अट्ठारह घटा लिया है तो कितने बचे, आप कहेंगे बीस परसेंट। तो आप इनको सबको जोड़ो, क्योंकि ये सारे फेल हैं, तीस, अट्ठारह और बीस परसेंट सब ये आपके फेल हैं। तो अगर आपने इनको ऐड किया तो आप बीस और तीस पचास, साठ और अड़सठ परसेंट कह देंगे। तो देखिए जो बात यहाँ पर आती है वही बात यहाँ वेन डायग्राम के हिसाब से भी आती है। तो आप यहाँ पर भी पास स्टूडेंट्स अगर निकालेंगे तो आप जानते हैं हंड्रेड परसेंट टोटल होते हैं, उसमें से अगर अड़सठ परसेंट फेल हैं तो आप कह देंगे आपके बत्तीस परसेंट स्टूडेंट्स कैसे होंगे पास। तो I hope आपको अब ये बात बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। तो देखिए आप ऐसे भी करो चाहे ऐसे करो, बात इक्वल ही है। अगर आपको वेन डायग्राम पसंद आ रहा है तो आप वेन डायग्राम से कर सकते हैं और चाहें तो ऐसे कर सकते हैं। तो चलिए एक और क्वेश्चन लेते हैं। जैसे इसमें दिया हुआ है कि एक सर्वे में यह पाया गया कि अट्ठावन परसेंट विद्यार्थी कॉफ़ी पसंद करते हैं। कितने? अट्ठावन परसेंट। तो आपने कहा जो कॉफ़ी पसंद कर रहे हैं वो अट्ठावन परसेंट, तो आपने लिख लिया कॉफ़ी अट्ठावन परसेंट पसंद करते हैं, डबल एफ कॉफ़ी अट्ठावन परसेंट पसंद करते हैं। आगे हमें दिया हुआ है कि अड़तालीस परसेंट चाय पसंद करते हैं, तो टी आपके अड़तालीस परसेंट पसंद करते हैं, आपने लिख लिया अड़तालीस परसेंट टी पसंद करते हैं। आगे हमें बोला हुआ है जबकि दस परसेंट विद्यार्थी ना तो चाय ना ही कॉफ़ी पसंद करते हैं। तो आप ये बताओ जब दस परसेंट नहीं पसंद करते हैं तो जो पसंद करने वाले होंगे वो कितने होंगे? नब्बे परसेंट। वो कितने होने चाहिए? ये दस परसेंट पसंद नहीं करते हैं, ये क्या करते हैं? पसंद नहीं करते हैं। तो मैंने ये कह दिया कि नब्बे परसेंट पसंद करते होंगे, क्योंकि दस परसेंट पसंद नहीं कर रहे हैं तो ये नब्बे परसेंट पसंद नहीं लिख लो यहाँ पर, पसंद नहीं करते हैं। तो आपने कहा कि भाई नब्बे परसेंट पसंद करते होंगे। तो आप ये बताओ अगर हम अपने हिसाब से देखें कि कॉफ़ी और टी को पसंद करने वाले कितने बच्चे हैं, तो आपने ऐड कर लिया तो आठ दूनी सोलह का छः, सोलह का एक, पाँच चार नौ, यानी कि एक सौ छः परसेंट। तो आप ये बताओ हमारे उस तरफ के हिसाब से तो नब्बे परसेंट ऐसे लोग हैं जो कॉफ़ी और चाय पसंद करते हैं, यहाँ पर एक सौ छः कैसे हो गया? तो आप कहेंगे यहाँ एक सौ छः परसेंट इस हिसाब से हुआ होगा क्योंकि जो कॉफ़ी और चाय दोनों को पसंद करते होंगे वो दोनों बार काउंट हुए होंगे, हुए होंगे मतलब हो गए होंगे नहीं हो गए होंगे। क्योंकि जब आपको पूछा गया, जैसे मान लीजिए मुझे कॉफ़ी और चाय दोनों पसंद है, तो जब आप मुझसे पूछेंगे कि आपको कॉफ़ी पसंद है मैं हाथ खड़ा करूंगा तो आप गिन कर ले जाओगे। अब दूसरा बंदा आता है वो पूछेगा चाय पसंद है मैं उसमें भी हाथ खड़ा करूंगा, तो मैं यहाँ भी काउंट, यानी कि मैं हो गया दो बार काउंट, क्योंकि नब्बे परसेंट तो टोटल आ रहे हैं ना, अगर दस परसेंट पसंद नहीं करते हैं तो नब्बे परसेंट टोटल पसंद करते होंगे। तो आपने कहा आप इसमें से अंतर देखो कितने लोग ऐसे हैं, आप कहेंगे सोलह परसेंट लोग ऐसे हैं जो क्या करते हैं आपके? दोनों को पसंद करते हैं। हमसे ये पूछा हुआ है तो दोनों को पसंद करने वाले विद्यार्थियों का प्रतिशत बताओ। तो 16 percent ऐसे होंगे जो दोनों को पसंद करते होंगे। अब एक बात और देखो आप, वेन डायग्राम से कैसे करेंगे। ये है कॉफ़ी के लिए, कॉफ़ी, और ये हो गया आपके चाय के लिए टी। तो देखिए हमें ये पता है कि अट्ठावन percent ओवरऑल है इसमें, और इसमें भी अड़तालीस percent ओवरऑल है पसंद करने वालों का। तो आप ये बताओ, मुझे ये नहीं पता ना, ये तो कॉमन है दोनों में, पसंद करने वाले विद्यार्थी लिखे जाएंगे। तो मैंने क्या मान लिया, एक्स। क्या मान लिया, एक्स। आप ये बताओ, इसमें टोटल अड़तालीस और सॉरी अट्ठावन था, इसमें टोटल अट्ठावन प्रतिशत पसंद करने वाले थे। मैंने एक्स ऑलरेडी लिख दिया, तो आप कहेंगे ये वाला होगा अड़तालीस माइनस एक्स, होगा या नहीं होगा? अट्ठावन माइनस एक्स सॉरी। और ये वाला कितना हो जाएगा, अगर आपने एक्स इसमें लिख दिया है, इस वाले गोले में एक्स लिख दिया है, तो अड़तालीस में से ये घट जाएगा, तो अड़तालीस माइनस एक्स ये वाला होगा। अब आपको पता है कि ये सारे हैं पसंद करने वाले। क्या है ये? पसंद करने वाले, क्योंकि ये लोग जो हैं वो क्या कर रहे हैं, कॉफ़ी पसंद कर रहे हैं। देखो आप समझ सकते हो, जैसे इन जोड़ आपको मैंने पिछले क्वेश्चंस में कराया था कि इनको ऐड करके यही बनता था। तो आप यहाँ पर देखो एक्स एक्स कट जाएगा आपका अट्ठावन बच जाएगा, यहाँ पर इससे ये कट जाएगा अड़तालीस, यानी कि ओवरऑल तो अट्ठावन लोग ही है ना, सौ में से अट्ठावन लोग ऐसे हैं जो आपकी किसको पसंद करते हैं, कॉफ़ी को, और ओवरऑल अड़तालीस लोग ऐसे हैं जो चाय पसंद करते हैं। ये जो एक्स मैंने माने हुए हैं अपनी तरफ से, ये कौन से हैं जो दोनों को पसंद करते हैं। तो ये दो बार काउंट होते तो आप घटा कर लिखते हो ना, जैसे इससे पिछले वाले क्वेश्चन में आपने देखा होगा जिसमें पैंतीस लिखा था तो पंद्रह ये थे, मैंने यहाँ बीस लिख लिया था घटा करना। तो आप ये बताओ, अब मेरे हिसाब से ये सारे लोग हो रहे हैं और क्वेश्चन के हिसाब से नब्बे percent लोग हो रहे हैं, यानी कि नब्बे। आप चाहो तो नब्बे लिख सकते हो ना, percent सौ में माने हुआ है तो। आप जब इनको जोड़ोगे तो आप जानते हो इससे ये कट जाएगा, इन दोनों को ऐड करोगे तो आप कहोगे ये आएगा नाइन एक सौ छः माइनस एक्स बराबर नब्बे। आप इसको उधर ले जाकर घटाओगे तो माइनस एक्स की वैल्यू आएगी माइनस के सोलह, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी आ गई सोलह। आप इसे percent में लिख सकते हैं क्योंकि मैंने बताया था कि हम टोटल मानते हैं सौ percent. कितना मानते हैं, सौ percent. अगर आप सौ का सोलह निकालेंगे है ना तो सोलह percent आ जाएगा। तो I hope आपको ये बात अब क्लियर हो गई होगी। देखिए अगर इसमें आपको कंफ्यूजन है तो मैं क्वेश्चन लेता हूँ नेक्स्ट, उसमें आपको मैं समझाता हूँ कि ये मैंने यहाँ पर अट्ठावन माइनस एक्स क्यों किया है और ये अड़तालीस माइनस एक्स क्यों किया है। तो चलिए देखते हैं। तो जैसे हमें इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक परीक्षा में चालीस percent विद्यार्थी गणित में पास होते हैं, तो हमें पता है कि जो maths में है वो चालीस percent है, तो आपने लिख लिया कि maths में चालीस percent पास होते हैं। देखिए यहाँ पर लिखे हुए लोग हैं पास, आगे हमें बोला था पचास percent अंग्रेजी में पास होते हैं, तो जो इंग्लिश में है वो कितने हैं, आप कहेंगे पचास percent. अगर पचास percent इंग्लिश में पास होते हैं, आगे मैं बोला है बीस प्रतिशत दोनों में पास होते हैं, तो ठीक है बोथ में जो पास है वो कितने हैं, बीस percent. तो आपको एक बात तो समझ में आ गई होगी कि ये जो बीस percent है वो दो बार काउंट हुए होंगे, हुए होंगे या नहीं? जब इंग्लिश वाले maths वाले टीचर आए होंगे तो उनके में भी काउंट हो गए होंगे, क्योंकि दोनों बार हाथ खड़ा करेंगे इसमें भी। तो आप पहले वैसे कर लो, आप जानते हैं हमसे इसमें पूछा है तो दोनों में असफल छात्रों का प्रतिशत क्या है? दोनों में असफल, तो आप ये बताओ ये कितना आ रहा है? आप कहेंगे नब्बे हो रहा है। कितना हो रहा है? नब्बे प्रतिशत। इंग्लिश में पास हैं चाहे वो maths में पास है। तो ये बीस परसेंट आपको घटाने होते हैं क्योंकि ये नब्बे में दो बार काउंट हुए होंगे। तो आपने जब ये बीस घटाया यानी कि सत्तर परसेंट ऐसे छात्र हैं, सत्तर परसेंट ऐसे छात्र हैं या तो इंग्लिश में पास हैं या फिर maths में पास हैं या फिर वो दोनों में पास हो सकते हैं। तो आप ये बताओ जो दोनों विषय में फेल होंगे, अगर सत्तर परसेंट पास हैं किसी न किसी विषय में, तो दोनों में जो फेल होंगे वो कितने होंगे? आप कह दोगे हंड्रेड में से मैं घटा दूंगा इसको, तो हंड्रेड में से अगर मैं सेवेंटी को घटा दूं तो आ जाएगा थर्टी परसेंट। अब देखिए थर्टी परसेंट कैसे, वही मैंने कहा जब हंड्रेड माने हुए हैं तो Answer आएगा तीस, और तीस का मतलब तीस परसेंट ही हो गया क्योंकि हंड्रेड वैल्यू है आपकी। अब करते हैं इसे वेन डायग्राम से। तो ये हैं आपके maths के लिए और इधर हमने बना लिया इसे इंग्लिश के लिए। तो आप एक बात बताओ, अगर दोनों में पास हैं तो आप यहाँ लिखोगे। तो देखिए जैसे मैंने उसमें एक्स लिखा था तो यहाँ मैंने बीस लिख लिया ना, बीस प्रतिशत में है ये। अब आपको मैंने बताया था कि जब हम इसमें लिखते हैं तो इसमें से घटाते हैं ना इसको, तो वहाँ पर क्या था आप जान सकते हैं, उसमें लिखा था मैंने पिछले क्वेश्चन में अट्ठावन, तो अट्ठावन माइनस एक्स लिखा था। अब मैं यहाँ चालीस में से बीस घटा कर तो लिखूंगा यहाँ पर बीस, तो ये जो बीस परसेंट होंगे तो आप देख सकते हैं इनको जोड़कर कितना आ रहा है, ये भी प्रतिशत में है, थोड़े से बड़ा लिख लो। देखिए इन दोनों को जोड़कर चालीस आ रहा है, जैसे उनको अट्ठावन माइनस एक्स और एक्स को मैंने कर, कहा, कहा था आपसे एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा और अट्ठावन आ जाएगा। सेम यहाँ पर अगर बीस परसेंट हो गए, यहाँ पर लिखे हुए टोटल थे पचास, इंग्लिश के गोले में पचास आने चाहिए थे, बीस लिख दिए यानी कि यहाँ पर तीस परसेंट और होगा। तो आप ऐड करके देखो ये टोटल पास वाले हैं, तो बीस और बीस चालीस और तीस सत्तर, यानी कि सत्तर परसेंट छात्र ऐसे हैं जो पास हैं। तो आप ये बताओ फेल कितने होंगे, तो आप कह दो हंड्रेड में से आपने सेवेंटी घटा लिया, यानी कि थर्टी परसेंट स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो फेल होंगे। तो अब आप बताओ आपको पिछला वाला क्वेश्चन क्लियर हुआ? तो आप कह देंगे हाँ हो ही गया होगा वैसे तो, क्योंकि मैंने उसे देखिए पहले मैं फिर से बता देता हूँ, अगर उसका वेन डायग्राम अगर हम देखें तो ऐसे था, तो ये अट्ठावन परसेंट थे इसमें और इसमें I think अड़तालीस परसेंट थे। तो आपने जब इसको एक्स माना था तो मैंने इसको अट्ठावन माइनस एक्स और इसको अड़तालीस माइनस एक्स, आप देख सकते हैं ऐसे ही किया ना मैंने यहाँ पर भी देखिए इसे बीस, ये टोटल तो चालीस है ना, तो जैसे ये टोटल अट्ठावन था तो हमने इसे अट्ठावन माइनस एक्स तो इसे चालीस लिखा है, यानी कि बीस माइनस एक्स लिखा हुआ है, ठीक है, बीस माइनस बीस करके माइनस लिख दिया, चालीस में से बीस यानी कि बीस। तो ऐसे किया हुआ है इन क्वेश्चंस को। तो अब I hope आपको वेन डायग्राम भी क्लियर हो गया होगा और ये बात भी क्लियर हो गई होगी। तो चलिए एक और क्वेश्चन लेते हैं, फिर देखते हैं उसमें वेन डायग्राम भी लगाना और ये भी। अब देखिए आपको मैंने इतने सारे क्वेश्चंस तो कराई दिए हैं, अगर आपको समझ में आ रहा है तो नेक्स्ट क्वेश्चन को रोक कर वीडियो को तब सॉल्व करें और खुद देखिए कि आप वेन डायग्राम और ये जो मेथड मैं पढ़ा रहा हूँ आपको वो आप लगा पा रहे हो या नहीं, क्योंकि maths तभी आएगी जब आप खुद से करोगे। अगर मैं यहाँ एक्सप्लेन कर रहा हूँ तो सभी को समझ में आता है, ऐसा नहीं है कि किसी को समझ में नहीं आता हो, लेकिन आपको याद तभी रहेगा जब आप इसे खुद करेंगे, है ना। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जैसे इसमें दिया हुआ है कि एक परीक्षा में सत्तर परसेंट इंग्लिश में पास होते हैं, तो आपने लिख लिया सत्तर परसेंट इंग्लिश में पास हो गए, आपने कह दिया इंग्लिश में कितने पास हो गए, सेवेंटी परसेंट।
आगे हमें दिया हुआ है कि 80 percent maths में पास होते हैं, तो हमने लिख लिया maths में कितने पास हो गए, आप कहेंगे 80 percent. आगे हमें इसमें बोला हुआ है यदि कुल 10 percent फेल हुए, तो आप जानते हैं कि जो फेल हैं ये दोनों में ही होंगे, फेल जो है दोनों में लिख लो आप, वो कितने हैं 10 percent, कुल 10 percent फेल हुए, 10 percent फेल हो रहे हैं आपके। तो आप ये बताओ अगर 10 percent फेल हो रहे हैं तो आप ये कहेंगे 90 percent जो होंगे ना वो पास होंगे। कितने होंगे, 90 percent पास हुए होंगे। तो हमसे पूछा है कि फेल हुए तो परीक्षा में कितने विद्यार्थी थे यदि दोनों में पास विद्यार्थी 60 हो। तो देखिए हमें पता है कि जो दोनों विषय में पास विद्यार्थी हैं वो हैं 60। तो बस मुझे इतना पता करना है कि कितने प्रतिशत विद्यार्थी दोनों में पास हैं। तो आप देखो 70 percent इसमें पास हैं, 60 percent इसमें, आप देखो दोनों को ऐड करके कितने percent पास हो रहे हैं, तो आप कहेंगे 160 percent. कितने हो रहे हैं, सॉरी 150, 150 percent. तो आप ये बताओ ये 150 percent कैसे हो जाएंगे, तो आप ये कहेंगे क्योंकि पास तो 90 percent होने चाहिए ना, 10 percent अगर फेल हैं तो। तो ये जो 150 बना वो ये जो दोनों विषय में पास विद्यार्थी होंगे वो कितने हैं, 60 percent. ये जो दोनों विषय में पास हैं ये दो बार काउंट हो गए होंगे, दोनों विषय में जो पास हैं, जो दोनों में पास हैं वो क्या हो गए होंगे, दो बार काउंट हो गए होंगे। अगर ये दो बार काउंट हो गए हैं तो आप ये बताओ, तो ये दोनों विषय में पास है तो आपको पता है कि 60 percent की वैल्यू कितनी दे रखी है, आप कहेंगे 60 है। तो आप यहाँ से निकाल सकते हैं 10 percent की वैल्यू, इससे इसको काट लो 10, तो आप ये बताओ जो 100 percent होगा वो कितना हो जाएगा आपका 100। तो आप बताओ मैंने यहाँ 100 percent की वैल्यू क्यों निकाली है, तो आप कह देंगे इसलिए निकाली है क्योंकि कोई भी चीज़ अपने आप में 100 percent होती है। तो हमने क्या कर लिया यहाँ पर 100 percent की वैल्यू ही फाइंड आउट की हुई है। तो आप इसे ऐसे कर सकते हैं। अब देखिए हम उससे करते हैं वेन डायग्राम से। तो अगर मैंने इसका ये बना लिया गोला, एक इसके लिए वेन डायग्राम के लिए बना लिया, तो आप ये बताओ ये जो है यहाँ पर 10 percent, देखिए मुझे यहाँ नहीं पता, ये पता है कि बस मुझे इंग्लिश में 70 percent पास है और maths में कितने पास हैं, तो आप कहेंगे 80 percent पास है। तो अब यहाँ का हमें नहीं पता ना कि दोनों में कितने पास हैं, तो मैंने मान लिया वो एक्स percent पास रहे होंगे, तो आप एक्स प्रतिशत लिख लो चाहे एक्स ही लिख लो, क्योंकि आपको पता है हंड्रेड percent का, तो अगर मैं एक्स percent भी निकालूंगा तो एक्स ही आएगा। अब ये सत्तर percent पास है, तो मैंने बताया था ये जो दोनों में होते हैं वो इसमें से घटा कर लिखे जाते हैं, क्योंकि ओवरऑल सत्तर है, ओवरऑल सत्तर, तो आप इसे सत्तर में से घटा कर लिखेंगे तो आपने लिख दिया ये वाले जो होंगे पास वो सत्तर माइनस एक्स, आप देख सकते हैं इनको ऐड करके इससे ये कट जाएगा, टोटल सत्तर आ रहा है। इसमें ये अस्सी percent पास है तो आप इसे भी अस्सी माइनस एक्स कर दोगे, और आप जानते हैं कि टोटल जो पास स्टूडेंट्स है वो है नब्बे percent, तो आपने नब्बे लिख लिया इक्वल में। तो आप ये बताओ इससे तो ये कट जाएगा, आप इसको ऐड कर लोगे, इसे मैं यहाँ नहीं बना रहा क्योंकि अलग अजीब लगेगा, तो हमने क्या कहा इनको ऐड ही तो करना है, तो आपने कहा सत्तर प्लस अस्सी माइनस एक्स बराबर नब्बे। तो आप यहाँ से भी अगर एक्स की वैल्यू निकालोगे तो वो कितनी आएगी? साठ। तो आप जानते हैं एक्स की वैल्यू साठ है और हमें साठ ही विद्यार्थी पता है। कितने पता है कि साठ ही पास है तो साठ की वैल्यू ही साठ दे रखी है, तो आप कह देंगे एक रेशियो की वैल्यू कितनी है? एक। तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी? हंड्रेड आ जाएगी। तो यहाँ से भी आप कर सकते हैं और यहाँ से भी इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। तो I hope आपको भी ये बात बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। ऐसा क्वेश्चन आपको पहले भी मैंने कराया था जिसमें कॉफ़ी और वो वाला था। तो बस ये बात याद रखनी है कि हम यहाँ पर क्या रखते हैं। देखिए अगर यहाँ पर फेल विद्यार्थियों की बात चल रही है तो आप यहाँ दोनों विषय में फेल विद्यार्थी रखें। अगर आप दोनों विषय के पास विद्यार्थी रखते हैं, जैसे यहाँ दोनों के पास हैं, तो हमने यहाँ पास लिखे हुए हैं, तो हमने यहाँ पास माने हुए हैं कि जो एक्स है वो दोनों विषय में पास हैं। तो चलिए लेते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन और उसे भी समझते हैं।
तो देखिए जैसे इस क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है कि एक परीक्षा में ना तीस परसेंट स्टूडेंट्स जो है वो हिंदी में पास होते हैं। तो आपको पता है तीस परसेंट है वो हिंदी में पास है, तो आपने कहा तीस परसेंट हिंदी में पास है। और आगे हमें बोला हुआ है कि इंग्लिश में तीस परसेंट बच्चे फेल हो जाते हैं। तो आप ये बताओ इंग्लिश में पास कितने होंगे? आप कहेंगे सेवेंटी परसेंट। कितने होंगे? सेवेंटी परसेंट पास होंगे। आगे ने बोला बोला है कि दोनों विषय में दस परसेंट स्टूडेंट्स फेल हो जाते हैं। तो आप ये बताओ अगर दोनों विषय में दस परसेंट स्टूडेंट्स फेल है तो वो तो फेल ही होंगे, यानी कि टोटल जो पास स्टूडेंट्स होने चाहिए थे वो कितने होने चाहिए थे? आप कहेंगे नब्बे परसेंट। वो कितने होने चाहिए थे आपके? नब्बे परसेंट स्टूडेंट्स हैं जो पास होने चाहिए थे। अब एक बात बताओ, अगर हम जोड़ें हिंदी और इंग्लिश में टोटल पास तो आप कहेंगे तो हंड्रेड परसेंट हो रहे हैं। तो आप ये बताओ नब्बे percent according to the question हो रहे हैं, तो ये हंड्रेड परसेंट कैसे बने? तो आप कहेंगे जो दस का अंतर आ रहा है ना, दस परसेंट का, ये वो स्टूडेंट्स हैं जो दोनों सब्जेक्ट में पास होंगे। जो किसमें होंगे? दोनों सब्जेक्ट में पास, यानी कि हिंदी का टीचर आएगा वो भी इनको गिनेगा, इंग्लिश का टीचर आएगा वो भी इनको गिनेगा। तो क्या होता है, इसमें भी वो काउंट हो रखे हैं, इसमें भी काउंट, यानी कि ओवरऑल हम जोड़ रहे हैं तो दस परसेंट जो है वो एक्स्ट्रा काउंट हो गए हैं। तो बस दस परसेंट की वैल्यू हमें क्वेश्चन में दी हुई है कि दोनों विषय में जो पास स्टूडेंट है वो है साठ, तो आपने कह दिया साठ, तो आपको निकालनी है हंड्रेड परसेंट की वैल्यू, तो आप कितना कह देंगे, ये हो जाएगा आपका छह सौ। अब देखिए इसे वेन डायग्राम से कैसे करेंगे। तो अगर हम वेन डायग्राम से इसे करें तो आप कहेंगे वेन डायग्राम में हिंदी और इंग्लिश की बात हो रही है तो हमने दो को बना लिया, हिंदी और ये इंग्लिश, तो आपने इसे हिंदी लिखा और ये इंग्लिश लिखा। अब देखिए इसमें हमें ये नहीं पता कि दोनों विषय में पास स्टूडेंट हैं कितने, तो हम क्या मान लेते हैं, इसमें एक्स मान लिया, एक्स जो होंगे वो दोनों विषय में पास होंगे। तो आपको पता है इसमें तीस परसेंट है, तो हम इसमें से तीस माइनस एक्स लिखेंगे इसको, और इसमें सत्तर है। देखिए इस पूरे गोले को अगर आप जोड़ेंगे तो तीस ही आएगा जो कि हिंदी में पास है, और यहाँ पर आप कह देंगे सत्तर माइनस एक्स, और ओवरऑल कितने पास हो रहे हैं आप कहेंगे नब्बे परसेंट। तो आप परसेंट में लिखो चाहे मत लिखो, क्योंकि हमने ओवरऑल जो माना हुआ है वो हंड्रेड माना होता है। तो आप इसे जोड़ेंगे तो देखिए इससे ये कैंसिल हो जाएगा, आप कहेंगे हंड्रेड माइनस एक्स बराबर नब्बे आ रहा है। तो आपने कहा एक्स की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आ जाएगी? दस। कैसे आएगी? आप इसको उधर ले जाना तो नब्बे में से सौ घटेगा तो माइनस का बचेगा, माइनस का दस, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा। अब एक बात बताऊं आप मेरे को, इसमें क्या बोला है कि दस जो है वो दोनों विषय में पास है, क्वेश्चन तो बोल रहा है साठ है, तो आपको कितने की वैल्यू बनानी है? सौ की। तो आपने कहा सौ की वैल्यू कितनी हो जाएगी? छह सौ। तो बस I hope आपको ये बात अब क्लियर हो गई होगी। देखिए maths आपको तभी और ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगी, मेरे खाली पढ़ाने से कुछ नहीं होगा जब आप क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे। तो प्रैक्टिस में बने रहें और हमारी वीडियोस को फॉलो करते रहें, आपकी maths अपने आप ही स्ट्रांग हो जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने maths को कैसे स्ट्रांग कर लिया है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में, और हमारी वीडियोस को शेयर जरूर करें। चलिए बाय।